Welcome back to our channel. आज मैं आपके लिए बर्तनों के ऊपर से स्टिकर निकालने के बहुत ही आसान दो तरीके लेकर आई हूँ। देखिए, इस तरीके से हमारे पास कभी कोई चीज़ आ जाती है इसमें, जैसे ये पिकल का बर्तन है, ये प्लास्टिक का है और इसमें जैसे चटनी थी शेजवान वाली, ये ग्लास का है। तो इस तरीके से बहुत सारे कंटेनर आ जाते हैं और हम हाउस वाइफ को ऐसा लगता है कि इसे हम रीयूज़ कैसे करें। और देखिए, ये स्टील का बर्तन है तो इस पर भी स्टिकर कितना मजबूती से ग्लू से चिपका हुआ होता है कि हम इसे ऐसे हाथ से निकालने की कोशिश करेंगे तो कितना भी आप अगर करेंगे ताकत से भी तो वो नहीं निकलेगा, क्योंकि ये कंपनी की तरफ से ग्लू से लगा हुआ होता है। और हम इसे अगर कोई चीज़ इसमें डालकर रखना भी चाहे तो वो वैसे आपको फीलिंग्स नहीं आएंगी कि कोई नई चीज़ में हम रख रहे हैं। तो अगर आपको इसे रीयूज़ करना है या तो फिर आपके पास कोई नया बर्तन आया है, उस पर कंपनी के नाम है, एम आर पी लगी हुई है स्टिकर पे, तो वो भी हमें अच्छा नहीं लगता है यूज़ करने के लिए। तो हम आसानी से ये स्टिकर, चाहे वो बर्तन प्लास्टिक का हो, ग्लास का हो या स्टील का हो, तो कैसे निकालें वो आपके लिए मैं दो तरीके लाई हूँ। आप वीडियो बिना स्किप किए पूरी देखिएगा, आपको बहुत मदद मिल सकती है इस वीडियो से। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे क्लिक कर लीजिए। तो चलिए देखिए, सबसे पहला मेथड ये है कि एक हम कटोरी ले लेंगे और उसके अंदर डाल देंगे कुकिंग ऑयल। जो भी आप ऑयल यूज़ करते हैं तो वो वाला नॉर्मल रिफाइंड ऑयल ले लीजिए यहाँ पे एक चम्मच। और इसके साथ हम यहाँ पर डालेंगे एक चम्मच खाने वाला सोडा जो हम किचन में यूज़ करते हैं। बहुत ही इजी मेथड है, आपके घर में ही ये चीज़ अवेलेबल है। बस इसे हमें डालना है और अच्छे से स्पून की चम्मच की मदद से मिक्स कर लेना है। तो देखिए, ये हाफ हाफ करके मैंने डाला है, इसलिए आपको दो बार लग रहा है, लेकिन एक चम्मच तेल और एक चम्मच खाने वाला मीठा सोडा यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ। अब इसे हम क्या करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे आपस में। ये वीडियो बहुत ही यूज़फुल होने वाली है आपके लिए, आप इसे ज़रूर पूरा पूरा वॉच कीजिएगा, क्योंकि जनरली हमारे घर में ऐसे कंटेनर और ऐसे बर्तन होते ही हैं जिसको स्टिकर लग के आते हैं और हमें वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं, और अगर हम उसे आसानी से निकाल सके तो ये हमारे लिए बहुत अच्छी बात है। तो मुझे लगा कि ये वीडियो आपके साथ ज़रूर शेयर करनी चाहिए और मैं आपको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट रिव्यू दूंगी, दूंगी कि कौन सा तरीका आपके लिए बहुत अच्छा है और कौन से तरीके को कम वक्त और कौन से तरीके को ज़्यादा वक्त लगता है। तो चलिए, सबसे पहले यहाँ पर मैंने स्टील का जो बर्तन है वो ले लिया है। तो हम क्या करेंगे, जो स्टिकर वाला एरिया है यानी कि जहाँ पर स्टिकर लगा हुआ है वो ले लेंगे। आप देख सकते हैं स्टिकर ये कुछ निकला हुआ है, क्योंकि ये बहुत काफ़ी टाइम से मैं यूज़ कर रही हूँ, लेकिन हम आपको बताना था इसलिए मैंने इसको लिया है। अब देखिए क्या करेंगे, जो हमने सोडे और ऑयल वाला पेस्ट बनाया है ना, तो हमें अच्छे से स्पून की मदद से इसके ऊपर स्प्रेड कर देना है, लगा देना है और ऐसे तरीके से लगाना है कि ये पूरे कवर हो जाए स्टिकर जो भी है। और एक बात का आप ध्यान रखिए, ये जो दोनों मेथड है तो आप तीनों बर्तनों के ऊपर यूज़ कर सकते हैं, यानी कि ये वाला मेथड आप सेम कांच के ग्लास के इस पर भी यूज़ कर सकते हैं और प्लास्टिक वाले कंटेनर या बर्तनों पर भी यूज़ कर सकते हैं। अभी दूसरा मेथड देख लेते हैं। अब यहाँ पर हमने लिया है एक बर्तन में कुनकुना यानी कि गर्म पानी। पानी इतना गर्म होना चाहिए कि आप आसानी से उसके अंदर हाथ डुबा सके। और ये दो जो कंटेनर थे ना, प्लास्टिक वाला और ग्लास वाला, मैंने इसके अंदर डाल दिया है और इसके जो ढक्कन है ना, वो निकाल लिए है। अब ऊपर से मैं इसके अंदर और गर्म पानी डाल रही हूँ ताकि ये पूरे अच्छे से इसके अंदर डूब जाए, भीग जाए। देखिए, आपको याद दिला दूँ कि पानी इतना गर्म होना चाहिए कि हम हाथ डुबो सके, नहीं तो आप कहेंगे कि प्लास्टिक पिघल सकता है और कांच फूट सकता है, लेकिन मैंने पानी इतना गर्म नहीं लिया है। तो देखिए, अब हमको हो गया है आधा घंटा और आधे घंटे के बाद हम इसे खोलकर चेक कर लेते हैं। तो आधे घंटे के बाद आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे तरीके से ये जो ग्लास वाला जार है तो ये पानी में भीग चुका है और हमने पानी इतना ही टेम्परेचर पे लिया था कि इसे बर्तन को कोई नुकसान ना पहुँचे। आपके सामने है, मैं बिल्कुल भी वीडियो स्किप नहीं करूँगी, पॉज नहीं करूँगी, आपके सामने है जो भी मैं आप बता रही हूँ। आप देख सकते हैं कि सिर्फ आधे घंटे के अंदर हमने इसे गर्म पानी में भिगोया और इतना गर्म पानी लिया कि कांच का बर्तन फूटे ना और प्लास्टिक पिघले ना। तो देखिए कितने आसानी से हाथों के मदद से ही ये स्टिकर निकल रहा है, आप बिल्कुल देख सकते हैं। तो बहुत ही इजी सिंपल सा मेथड है, बस बड़ा सा बर्तन ले लीजिए, जो भी आपके पास बर्तन है, जार है, कंटेनर है, उसे उसके अंदर डाल दीजिए और इस तरीके से डालिए कि पूरे उसके अंदर वो भीग जाए, डूब जाए और उसे कवर करके रख दीजिए आधे घंटे के लिए। तो आप देख सकते हैं कितने ईजीली ये निकल रहा है। अभी मेरे नेल्स कैसे छोटे हैं और इसकी वजह से थोड़ा सा मुझे वो हो रहा है, तो मैं क्या करती हूँ, यहाँ पे नाइफ़ का यूज़ कर लेती हूँ। अगर आपके नेल्स बड़े हैं तो आप नेल्स से भी कर सकते हैं, या तो फिर इजी मेथड है, आप इस तरीके से नाइफ़ ले लीजिए, चाकू, या तो फिर स्पून की मदद से भी कर सकते हैं। इसमें आप एक बार करके देखेंगे तो आपको बिल्कुल भी यहाँ पर ताकत लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ईजीली रिमूव हो जाता है ये स्टिकर। तो देखिए, आप देख लीजिए कि कितने आसानी से निकल रहा है। और जो उसका ग्लू है ना, जो लगा हुआ होता है, वो भी इसके ऊपर बॉटल पे वो निशान नहीं लग रहे हैं, आप देख सकते हैं, क्योंकि पूरे जो भी है स्टिकर आसानी से निकल रहा है। देखिए आप मेरे हाथों में देख सकते हैं, ये ग्लू के साथ स्टिकर निकल रहा है। ऐसा नहीं कि ऊपर से स्टिकर निकल गया और ग्लू वाला पार्ट जो वाइट वाइट होता है वो बॉटल को चिपका है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ग्लू के साथ स्टिकर बहुत ही आसानी से निकल रहा है। तो देखिए मैं आपको वीडियो बगैर स्किप किए, बिना स्किप किए दिखा रही हूँ कि आपको ऐसा ना लगे कि यहाँ पे मैंने कुछ और चीज़ यूज़ की है। और एक बात ध्यान रखें, जो हिस्सा अच्छे से पानी में भीगा है वो आसानी से निकल जाएगा और जो भी हिस्सा अच्छे से भीग नहीं पाया है पानी में तो उसको थोड़ा सा टाइम लगेगा, मतलब थोड़ा हार्ड हो जाएगा वो। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो ब्लैक वाला पार्ट है तो थोड़ी थोड़ा अच्छे से नहीं भीगा था, तो थोड़ा सा मुझे इसको इस तरीके से निकालना पड़ रहा है। बाकी दूसरा पार्ट जो अच्छे से भीग गया था वो इजीली निकल गया है। आप क्या करें, जब भी आप बर्तन पानी में भिगाए तो बीच में एक दो बार चेक कर ले और जो भी बॉटल कंटेनर जो भी आपके पास बर्तन है तो थोड़ा उसको घुमा ले ताकि वो चारों तरफ से स्टिकर पानी में भीग सके। अभी मेरे पास ज़्यादा वक्त नहीं था इसलिए मैंने उसको भिगा कर वैसे ही छोड़ दिया था और मौसम भी इतना ख़राब हो रहा था और वीडियो मुझे बनानी थी। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो कमेंट करना ना भूलिएगा।
तो देखिए इतने आसानी से मैं इसे निकाल रही हूँ। और देखिए आपको लग रहा होगा कि मैं नाइफ़ से कर रही हूँ तो स्क्रैचेस पड़ेंगे, नहीं, मैं बिल्कुल हल्के हाथ से नाइफ़ से कर रही हूँ, बॉटल पे बिल्कुल भी स्क्रैचेस नहीं पड़ रहे हैं। अब ये है हमारे पास प्लास्टिक का container, तो देखिए इसे भी मैं निकाल रही हूँ। अब आपको हंड्रेड परसेंट रिव्यू मैं दूंगी कि आधे घंटे के अंदर कांच वाला जो container है वो इजीली निकल गया है और ये प्लास्टिक वाला है तो थोड़ा सा इसको थोड़ा सा इसको रफली करना पड़ रहा है। क्यों कि इसको अगर मैं और दस से पंद्रह मिनट भीगने देती थी तो ये भी उसी तरीके से आसानी से निकल जाता था, लेकिन मेरे पास थी वक्त की कमी क्योंकि मौसम ख़राब था, लाइट जाने वाली थी, तो ये वीडियो फिर स्टॉप करना पड़ती थी, इसलिए मैंने सोचा कि इसी तरीके से आपको निकाल के बता दूं। लेकिन अगर आप चाहे थोड़ा और वक्त इसको इस तरीके से रख दे, पाँच से दस मिनट और अगर आपको लगे कि ये निकल नहीं रहा है तो ये बहुत ही आसानी से निकल जाएगा, आपको दूसरा मेथड करने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए इसको निकालने के लिए मैं क्या कर रही हूँ, फिर से इसको पानी के अंदर डाला है मैंने ताकि आसानी से निकल जाए। बहुत ही ईजीली ये भी निकल जाता है, मतलब ज़्यादा मेहनत करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अब देखिए हल्के हाथों से मैं नाइफ़ की मदद से इसे इस तरीके से राउंड राउंड करके पानी में निकाल रही हूँ। अब पानी में मैं इसलिए निकाल रही हूँ कि आपको मैंने बता दिया है कि इसे थोड़ा सा और वक्त चाहिए था, लेकिन वक्त की कमी की वजह से मैंने आपको दिखाना था इसलिए पहले कर लिया। देखिए कितने आसानी से आपने देखा कि बस हमें पानी में हमने बर्तनों को डुबाया, आधे घंटे के लिए रखा और वो निकल गए। अब देखिए ये वाला है हमारा स्टील का बर्तन जिसको हमने लगा के रखा था सोडा और ऑयल, ये भी कितने आसानी से निकल रहा है। देखा आपने, ये भी मेथड बहुत अच्छा है। इसे मैं क्या करूँगी, थोड़ा सा रब कर लूँगी कि जो एरिया पे अच्छे से ऑयल नहीं लगा होगा तो वो ये रब करने की वजह से वो भी निकल जाएगा। तो मेरा रिव्यू ये है कि इसे जो स्टील का बर्तन है इसे भी अगर मैंने आधा घंटा रखा था, तीनों बर्तनों को आधा घंटा रखा था, तो अगर आप चाहे तो इसे आधे से पौन घंटा एक घंटा रख दे तो ये थोड़ी मेहनत जो मैं कर रही हूँ वो भी आपको करनी नहीं पड़ेगी, एकदम इजीली ये निकल जाएगा। लेकिन फिर से मैं आपको एक ही बात कहूँगी कि मेरे पास थी वक्त की कमी, क्योंकि लाइट जा सकती थी मौसम की ख़राबी की वजह से, इसलिए मैं आपको ऐसे ही आपको बता रही हूँ। लेकिन ये मेथड बहुत ही अच्छा है, आप देख सकते हैं। बस थोड़ा सा मुझे इसको स्क्रैच करना पड़ रहा है और ये आसानी से स्टिकर निकल जा रहा है। बहुत ही इजीली हो जाता है ये। आपके अच्छे अच्छे बर्तन आपके यूज़ में आएंगे और बिल्कुल भी स्टिकर की वजह से ख़राब नहीं लगेंगे। आप दोनों भी मेथड में यूज़ कर सकते हैं। आप चाहे तो स्टील का बर्तन भी पानी में डाल सकते हैं, या आप चाहे तो ये सोडे वाला मेथड, ऑयल वाला मेथड, तीनों भी बर्तनों पे यूज़ कर सकते हैं। आपको जो मेथड अच्छा लगे वो आप तीनों भी बर्तनों पे दोनों में से यूज़ कर सकते हैं। तो देखा आपने कितने अच्छे तरीके से निकल चुका है। जैसे ही हमने इसे निकाला, अच्छे साफ़ पानी से स्क्रब की मदद से इसे धो लिया है तीनों बर्तनों को हमने। जो भी आप बर्तन वाला सोप यूज़ करते हैं, डिश वॉश यूज़ कर सक करते हैं तो उससे आप धो लीजिए इसे।
तो देखिए उससे धोने के बाद कितने क्लीन हो गए हमारे ग्लास वाला बर्तन और प्लास्टिक वाला और साथ में स्टील वाला भी। तो देखिए बस धोने के बाद मैं इसे नैपकिन से इस तरीके से साफ़ कर लूँगी, अंदर बाहर दोनों तरीके से। और अब ये जो कंटेनर है अच्छे से कोई भी सामान रखने के लिए है रेडी। आप किचन में दालें हो, सूखे मसाले हो या पीसे हुए मसाले हो या ग्लास के बर्तन में बनी हुई कोई चटनियाँ रख सकते हैं आप, फ्रिज के अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट रख सकते हैं और या तो फिर चाहे तो डेकोरेशन के लिए भी ये चीज़ें यूज़ कर सकते हैं, इसके ऊपर कोई पेंटिंग वगैरह करके। तो देखिए कांच वाला बर्तन हो, स्टील वाला बर्तन हो या प्लास्टिक का बर्तन हो, कितने आसानी से निकल गया। अगर आपको मेरी आज की वीडियो यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ गाइज़ सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को और लाइक कर दीजिए और कमेंट करना ना भूलिए कि आपको आज की वीडियो कैसी लगी है। मुझे इतनी मेहनत करती हूँ मैं आपके लिए, तो आपके कमेंट का, आपके लाइक का इंतज़ार रहता है। तो जल्दी से गाइज़ लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर क्लिक कर दीजिए ताकि इसी तरीके से अच्छी अच्छी वीडियो आपको सबसे पहले देखने मिले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।